Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैकेंड ग्रेड के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। 30 जुलाई को जो एग्जाम होने वाला है सैकेंड ग्रेड का, उस एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इन क्वेश्चनों का आप लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। आज का पहला क्वेश्चन है, राजस्थान में कौन सी तिलहन की फसल रबी के मौसम में बोई जाती है? इनमें से कौन सी फसल है जो तिलहन की फसल जो रबी की मौसम में बोई जाती है? ए ऑप्शन सरसों, बी ऑप्शन मूंगफली, सी ऑप्शन सोयाबीन और डी ऑप्शन है तिल। तो जो रबी की मौसम में बोए जाने वाली फसल है वो है सरसों। ये खरीफ की है, मूंगफली, तिल, सोयाबीन ये तीनों ही खरीफ की हैं। सरसों है वो रबी की है। अगला, राजस्थान के किन जिलों में अमेरिकन कपास का उत्पादन होता है? अमेरिकन जो कपास है वो कहाँ पर है? A option Ganganagar Banswara, B option Kota Bundi, C option Jhalawar Baran और डी ऑप्शन उदयपुर चित्तौड़गढ़। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गंगानगर व बांसवाड़ा जिले में अमे, जो अमेरिकन कपास है उसका उत्पादन किया जाता है। एक नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, राजस्थान के किस भाग में वालरा कृषि की जाती है? वालरा कृषि है वो कहाँ पर की जाती है? वालरा कृषि। और सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प हमें चुनना है। ए ऑप्शन उत्तरी में, बी ऑप्शन दक्षिण में, सी ऑप्शन पूर्वी में और डी ऑप्शन पश्चिम में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दक्षिण में वालरा कृषि की जाती है। दो नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, माही कंचन और माही धवल किस फसल की किस्में हैं? माही कंचन और माही धवल है वह किस फसल की किस्में हैं? ए ऑप्शन गेहूं की, बी ऑप्शन चावल की, सी ऑप्शन जौ की और डी ऑप्शन मक्का की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मक्का की। माही कंचन माही धवल है वह मक्का फसल की किस्में हैं। चार नंबर ऑप्शन इसका सही होगा। अगला है, राजस्थान में सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश कौन सा है? राजस्थान में सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश कौन सा है? ए ऑप्शन शुष्क पश्चिमी मैदान, बी ऑप्शन आर्द्र दक्षिणी मैदान, सी ऑप्शन है अर्ध शुष्क पूर्वी मैदान और चार नंबर है आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आर्द्र दक्षिणी मैदान। राजस्थान में सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश है वो है आर्द्र दक्षिणी मैदान। अगला है, कृषि एवं संबंधित क्षेत्र का वर्ष 2020-21 में वर्तमान कीमतों पर राजस्थान के सकल राज्य मूल्यवर्धन में कितने परसेंट योगदान करने का अनुमान है? तो ए ऑप्शन बीस पॉइंट सतहत्तर, दो नंबर उनतीस पॉइंट सतहत्तर, सी ऑप्शन सत्ताईस पॉइंट सतहत्तर और डी ऑप्शन तैंतीस पॉइंट सतहत्तर। तो इसमें हो जाएगा उनतीस पॉइंट सतहत्तर परसेंट करने का योगदान करने का अनुमान है कृषि एवं संबंधित क्षेत्र दो हज़ार बीस इक्कीस में। ये पुराना क्वेश्चन है, 2022 का है। अगला है, जयपुर, दौसा और अजमेर राजस्थान के किस कृषि जलवायु प्रदेश में सम्मिलित हैं? जयपुर, दौसा और अजमेर किस जलवायु कृषि क्षेत्र में आते हैं? ए ऑप्शन बाढ़ प्रभावित पूर्वी मैदान में, दो नंबर अर्ध शुष्क पूर्वी मैदान में, सी ऑप्शन है अर्ध आर्द्र दक्षिणी मैदान में, चार नंबर है आर्द्र दक्षिणी मैदान में। तो जो जयपुर, दौसा, अजमेर हैं ये अर्ध शुष्क पूर्वी मैदान में आते हैं।
दो नंबर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला है, राजस्थान के किस भाग में शुष्क खेती प्रचलित है? शुष्क खेती राजस्थान में कहाँ पर प्रचलित है? ये फायरमैन भर्ती 2022 में पूछा गया क्वेश्चन है। पूर्वी भाग में शुष्क खेती प्रचलित है, दो नंबर है दक्षिणी भाग में, तीन नंबर है दक्षिणी पूर्वी भाग में, चार नंबर है पश्चिमी भाग में। तो इसका जो सही आंसर है वो है पश्चिमी भाग में। चार नंबर ऑप्शन सही होगा, शुष्क खेती प्रचलित है पश्चिमी भाग में। अगला है राजस्थान में national research centre for arid horticulture, जो एन आर सी एच है, national research centre for arid arid horticulture है, ये कहाँ पर स्थित है? A option Jodhpur, B option Bikaner, C option Barmer और डी ऑप्शन फलोदी। तो इसका सही जो आंसर है वो हो जाएगा बीकानेर। दो नंबर ऑप्शन सही होगा। राजस्थान में national research centre for arid horticulture है, वह बीकानेर जिले में है। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला है राजस्थान में, राजस्थान के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा प्रमुख सोयाबीन उत्पादक है? राजस्थान के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा प्रमुख सोयाबीन उत्पादक है? A option Baran, B option Hanumangarh, C option Bharatpur और डी ऑप्शन अलवर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बारह। राजस्थान में बारह जिला है वह प्रमुख सोयाबीन का उत्पादन करता है, इसलिए एक नंबर ऑप्शन सही होगा बारह। अगला है राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत भाग फसली है? यानी राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग है लगभग जो फसली है? ए ऑप्शन बयालीस, दो नंबर इक्यावन, सी ऑप्शन सत्तर और डी ऑप्शन अस्सी। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन सत्तर परसेंट। राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का लगभग सत्तर परसेंट भाग फसली है। अगला है जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर से चूरू, झुंझुनू तथा झुंझुनू तक फैली लगभग क्रमिक पेटी जिसकी कृषि से संबंधित है, तो वह कृषि कौन सी की जाती है? जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर से चूरू झुंझुनू तक फैली है क्रमिक पट्टी, तो उसमें ए ऑप्शन है जवार, दो नंबर गवार, तीन नंबर बाजरा और चार नंबर है सरसों। तो बाजरा की खेती की जाती है, बाजरा की कृषि की जाती है जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर से चूरू झुंझुनू तक फैली लगभग क्रमिक पेटी में। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा बाजरा। अगला है मक्का राजस्थान के मुख्यतः कौन से भाग में उत्पादित होता है? मक्का कौन से भाग में होता है राजस्थान में? तो ए ऑप्शन दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र में, दो नंबर उत्तरी क्षेत्र में, तीन नंबर दक्षिणी दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में, चार नंबर है उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में। तो इसका सही आंसर है दक्षिणी एवं दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में मक्का मुख्यतः है वो उत्पादित होता है राजस्थान में दक्षिणी दक्षिणी पूर्वी भाग में। तीन नंबर ऑप्शन सही होगा। आज के क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताना, साथ ही इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आप इसी चैनल पर आपको महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलते रहेंगे। शिक्षा, मनोविज्ञान और लगभग जीके क्वेश्चन आपको इसी पर मिलेंगे। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।